दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे R O T versus B R I की जो मैच है, इसकी तीन ड्रीम इलेवन की टीम्स देखेंगे, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जीत सकते हैं। मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया था, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो क्रिएटर टीम पर क्लिक कीजिएगा, लेकिन मैं ऑलरेडी टेन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके आपको एडिट करके दिखाऊंगा किस किस को लेना, किसको नहीं लेना, आखिर में कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं मैच के मैच माई टीम पर क्लिक करके, और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, कीपिंग में तीन ऑप्शन ज़रूर है, लेकिन दो ही प्लेयर है जो प्लेइंग इलेवन में शामिल हुए। उसमें भी ए आहूजा का थोड़ा परफॉर्मेंस अच्छा है, तो पहली टीम में मैं उन्हीं के साथ जाऊंगा। बैटिंग की बात करें तो अभी फ़िलहाल हम एम आहूजा को नहीं ले सकते क्योंकि पॉइंट की थोड़ी दिक्कत आ रही थी, तो अभी फ़िलहाल हम उनको अगले टीमों में लेने के ट्राई करेंगे। तो सबसे पहले एम मैक डैड को डैड डैड को इस टीम में लिया है, एस जहीर को लिया है और के डे, डेल डेल्डर को इस टीम में शामिल कर लिया। तो इस तरह से तीन बल्लेबाज है। इसके बाद ऑलराउंडर पर चलते हैं तो जेड खान है, जी मैक कार्टर को लिया है, उसके बाद खेतारपल को लिया है और आर बार को लिया है, बार को लिया है। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर है और देख सकते हैं चारों ने अभी तक काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है और हम इनमें से किसी एक को भी अभी फ़िलहाल नहीं छोड़ेंगे ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट मिल सके। इसके बाद गेंदबाजी पर चलते तो डी बेयर बार को लिया है, एच माध्यान को लिया है और आई हुसैन को लिया है। तो इस तरह से सभी के सभी प्लेयर जो बेस्ट परफॉर्मेंस कर रहे हैं उन सभी को मैंने ले लिया है। आपको अच्छे से अच्छा अर्निंग होनी चाहिए, इसीलिए मैंने ऐसा किया है। चलिए कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन थोड़ा हटके सोचा है दोस्तों। जी हाँ, अभी आपको दिखा दूं कि सबसे ज़्यादा लोगों ने जेड खान को पसंद दी है एज अ कैप्टन बनाने के लिए, लेकिन मैं उनके साथ नहीं जाऊंगा क्योंकि अगर बात करें तो इनकी कंसिस्टेंसी से ज़्यादा अच्छी कंसिस्टेंसी है खेतारपल की, तो इसीलिए मैंने खेतारपल को कैप्टन बनाया और जेड खान को वाइस कैप्टन बनाया। चलिए टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले कीपिंग की बात करें तो मैंने ए आहूजा को लिया है, इसके अलावा मैं आ, किसी और के साथ नहीं जाने वाला हूँ कीपिंग में। अगर बात करें बैटिंग की तो मैं यहाँ पर तीन ही बैट्समैन लेने वाला हूँ, एस जहीर, के डेलर, उसके बाद एम मैकडैड। इसके बाद अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो एम M Carter, G Mac Carter को लिया है, जेड खान को लिया है, खेतारपल को लिया है और आर बार को लिया है। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर मैंने ले लिए, तीन बल्लेबाज लिए और एक कीपर को यहाँ पे शामिल कर लिया। अगर गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे भी मेरे पास काफ़ी अच्छे अच्छे गेंदबाज है। एच माध्यान को लिया है, उसके बाद आई हुसैन को लिया है और डी बार को लिया है। तो काफ़ी ज़बरदस्त टीम बन चुकी है दोस्तों। अगर आप ग्रैंड लीग के लिए लगाना चाहते हैं तो ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए लगाना चाहते हैं तो स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक भी रिस्की प्लेयर मैंने यहाँ पे शामिल नहीं किया है, जिससे कि आपको स्मॉल लीग लगाने में थोड़ी परेशानी हो। ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों, आप इसे ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि फिर भी कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि ग्रैंड लीग में आपको ज़्यादा अर्निंग होती है। आप अगर नंबर वन पर आ जाए तो आपको ऑफकोर्स कुछ लाख रुपए मिल जाते हैं। साथ ही साथ अगर रैंक अच्छी आई तो भी आपको अच्छी अर्निंग होती है। तो इसीलिए ग्रैंड लीग में ज़्यादा फ़ायदा रहता है, लेकिन स्मॉल लीग में आपको रिस्क कम रहता है। तो वहाँ पे अगर आप मतलब रकम भी छोटी है जीतने वाली, लेकिन रिस्क भी कम रहता है, तो वहाँ पे आप ज़्यादा रिस्की रिस्क कम रहता है तो इस ज़्यादा खेल सकते हैं। तो आप अपने अनुसार इस टीम को यूज़ कीजिएगा, दोनों के लिए बेटर है, ऐसा कुछ नहीं कि स्मॉल लीग के लिए अच्छी है या फिर ग्रैंड लीग के लिए अच्छी है। तो इसके बाद कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो जैसे कि मैंने पहले ही आपको बताया कि सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद दी है जेड खान को एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने की, लेकिन मैं इनको कैप्टन नहीं बना रहा हूँ, क्योंकि अगर देखा जाए तो इनसे ज़्यादा अच्छा खेतारपल का परफॉर्मेंस रहा है। हाँ, मैं ये नहीं कहता जेड खान का परफॉर्मेंस ख़राब है, जेड खान का परफॉर्मेंस भी काफ़ी ज़बरदस्त है, काफ़ी खतरनाक है, लेकिन उनसे थोड़ा बेटर है खेतारपल का, इसीलिए कैप्टन उनको बना रहा हूँ और जेड खान को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप चाहे तो कहीं ना कहीं जेड खान को भी कैप्टन बनाइएगा ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग हो सकती है। अगर बात करते इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। दूसरी टीम में मैंने यहाँ पे देख सकते हैं कीपिंग में चेंज कर लिया। हाँ, हालांकि परफॉर्मेंस इनका काफ़ी डाउन है, फिर भी अगर आप मतलब एक टीम में इनको ज़रूर ले सकते हैं। एस ओफ्लेट को मैंने यहाँ पे शामिल किया है कीपिंग में, लेकिन एक ही टीम में लीजिएगा, ज़्यादा रिस्क मत लीजिएगा। इसके बाद बात करेंगे तो एम आहूजा को मैंने ले लिया है, पिछली टीम में हम नहीं ले पाए थे, पॉइंट की दिक्कत थी इस वजह से, लेकिन इस टीम में मैंने उनको ले लिया है। एम मैकडेड को ले लिया है, एस जहीर को भी ले लिया है। इसके बाद ऑलराउंडर पर चलते हैं तो इस बार मैं तीन ही ऑलराउंडर ले रहा हूँ ताकि मुझे गेंदबाजी में चार ऑप्शन मिल सके। जेड खान को लिया है, जी मैक कार्टर को लिया है और खेतारपल को लिया है। तो इस तरह से इन तीनों को तो हम नहीं छोड़ सकते, तो इन तीनों को मैंने यहाँ पे ले लिया है। और ए आर बार को पिछले ही मैच में हम ले चुके और इनका परफॉर्मेंस भी मिला जुला रहा, तो इनको छोड़ सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं। काफ़ी अच्छी टीम बनने वाली है दोस्तों।
गेंदबाजी पर चलते तो चार गेंदबाजों को मैं ले रहा हूँ। डी बार को लिया है, एच माध्यान को लिया है, आई हुसैन को लिया है। इसके अलावा चौथे जो गेंदबाज है दोस्तों, वी जयारमन को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। इनका भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा है तो ज़रूर आप इनको एक टीम में कम से कम ले सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। चलिए कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन जैसे कि मैं आपको दिखा दूँ, माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे एम कार्टर को मैं कैप्टन बना रहा हूँ और डी बार को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। इन दोनों का भी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा है तो ज़रूर आप इन दोनों को भी कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए टीम प्रीव्यू कर लेते हैं वापस से। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कीपिंग में मैंने चेंज कर लिया, एस ऑल्फर्ड को इस शामिल इस टीम में शामिल कर लिया। बैटिंग की बात करें तो तीन बल्लेबाज है, एस जहीर, एम आहूजा और मैक डैड। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो तीन ऑलराउंडर लूँगा इस टीम में, चार नहीं लूँगा। जी मैक जी मैक कैटर को लिया है, उसके बाद जेड खान को लिया और एक खेतारपल को लिया। गेंदबाजी में ऑफकोर्स मैंने चार ऑप्शन यहाँ पे चूज कर लिए, एच माध्यान को लिया है, वी जयारमन को लिया, आई हुसैन को लिया और डी बार को लिया। तो इस तरह से ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। हाँ, एक दो प्लेयर यहाँ पे थोड़े रिस्की है तो आप इसे सोच समझ के स्मॉल लीग के लिए यूज कीजिएगा, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी बढ़िया टीम है। ग्रैंड लीग के लिए आप इसे आंख बंद करके भी लगा सकते हैं, आपको इससे ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर हो सकती है। हाँ, स्मॉल लीग के लिए भी टीम ज़रूर अच्छी है क्योंकि एक दो प्लेयर ज़रूर थोड़े रिस्की ज़रूर है, लेकिन ऐसे नहीं है कि उनका परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब है। इनका परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है, बढ़िया रहा है, लेकिन मिला जुला रहा है, मतलब कभी अच्छा कर रहे हैं, कभी थोड़ा ख़राब हो रहा है, कभी अच्छा कर रहे हैं, ऐसा रहा है। तो इस वजह से थोड़ा आप चेक कर लीजिए आपको कौन सी लीग के लिए इसे यूज़ करना है। इस टीम को आप मैं ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बनी है, तो आपको ग्रैंड लीग जिता सकती है या अच्छी खासी अर्निंग करा सकती है। तो यहाँ पे अपने हिसाब से स्मॉल लीग के लिए देख के लिए यूज़ कीजिएगा। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर फिर से बात करें तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया है जी मैक कार्टर को। वही वाइस कैप्टन की बात करें तो बी डी बार को मैं इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों की दोनों बेस्ट परफॉर्मेंस कर रहे हैं, ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, इन दोनों को आप ज़रूर बना सकते हैं क्योंकि अच्छे प्लेयर है दोस्तों और दोनों का परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया रहा है। अगर आप चाहे तो कहीं ना कहीं जेड खान को भी कैप्टन बना सकते हैं, लेकिन मैं अभी नहीं बनाने वाला हूँ। एम जी मैककैटर को कैप्टन, वही डी बार को वाइस कैप्टन बनाया है मैंने। इसके बाद इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तीसरी और आखिरी टीम में मैंने फिर से एस ए आहूजा को ले लिया क्योंकि तीसरा कोई ऑप्शन है ही नहीं यहाँ पे गेंदबाज, माफ़ कीजिएगा कीपिंग में, आ, तो इसी वजह से ए आहूजा को वापस ले लिया। अगर गेंदबाजी की बात करें, माफ़ कीजिएगा बल्लेबाजी की बात करें तो फिर से एम आहूजा को मैंने ड्रॉप कर दिया है, एम मैकडैड को वापस ले लिया है, एस जहीर को भी वापस लिया है और तीसरे यहाँ पे डी मुरडॉक को यहाँ पे शामिल कर लिया है। इनका भी परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा है, तो ज़रूर आप एक टीम में इनको ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। इसके बाद फिर से ऑलराउंडर में मेरे पास वही तीन ऑलराउंडर है, जेड खान, जी मैक कैटर और खेतारपल। आर बार को मैं एक टी, पहली टीम में ले चुका हूँ, मैं नहीं लेना चाहता इनको क्योंकि परफॉर्मेंस मिला जुला रहा है, अच्छा भी रहा है और ख़राब भी रहा है। गेंदबाजी पर चलते तो यहाँ पे फिर से मेरे पास डी बार को ले लिया, एच माध्यान को लिया, आई हुसैन को, इन तीनों को मैं हर टीम में ले रहा हूँ। इसके बाद गेंदबाजी में मैंने यहाँ पे एक चेंज जरूर कर लिया, आर मैकडेथ मैकबेथ को यहाँ पे लिया है। हाँ, परफॉर्मेंस इनका थोड़ा डाउन रहा है, लेकिन प्लेयर अच्छे, आप इनको एक टीम में कम से कम शामिल कर सकते हैं क्योंकि अच्छा परफॉर्मेंस कभी भी इनके बल्ले से, माफ़ कीजिएगा, इनके गेंद से आ सकता है। विकेटें इनको मिल भी रही है, लेकिन इनका भी परफॉर्मेंस मिला जुला रहा है। तो इसीलिए एक एक टीम में मैंने ऐसे प्लेयर लिए हैं जो कि मिले जुला परफॉर्मेंस वाले हैं और जो ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है, अच्छा परफॉर्मेंस है, उनको हर टीम में मैंने शामिल किया। चलिए कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैंने दो गेंदबाजों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया है क्योंकि मुझे लगता है ये दोनों ज़्यादा अच्छे हैं, विकटें निकाल रहे हैं, तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। वो है आई हुसैन और एच माध्यान। आप चाहे तो यहाँ पे ज़रूर जेड खान को कैप्टन बना सकते हैं, लेकिन फिर भी आप अपने हिसाब से चेंज कीजिएगा। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास कीपिंग में ए आहूजा है, इसके अलावा कोई और कीपर है ही नहीं, यहाँ पे ऑप्शन है ही नहीं, दो कीपर लेने के ज़रूरत ही नहीं पड़ने वाली है। इसके बाद बैटिंग में तीन बल्लेबाज है, एस जहीर, डी मैक मुर्डॉक को लिया है इस बार, ए मैक डैड को भी वापस रखा है। अगर बात करें तो ऑलराउंडर्स में फिर से तीन ही ऑलराउंडर मैंने लिए, जी मैक कार्टर, जेड खान और खेतारपल, ए खेतारपल। अगर गेंदबाजी की बात करें तो फिर से चार ऑप्शन मैंने यहाँ पे चार ले लिए, एच माध्यान को लिया, आर मैकबेथ को इस टीम में शामिल कर लिया, पिछले टीम दोनों टीमों में हम नहीं ले पाए थे, आई हुसैन को लिया और डी बार को लिया। तो इस तरह से ये भी टीम अच्छी खासी बन चुकी है। यहाँ पे भी मैंने कुछ चेंजेस किए जो कि ठीक ठाक है, ऐसे ज़्यादा अच्छे भी नहीं है और ज़्यादा ख़राब भी नहीं है कि ये प्लेयर कुछ प्लेयर है यहाँ पे भी। तो ज़रूर इस टीम को फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा क्योंकि आपको ग्रैंड लीग के लिए ये टीम कोई रिस्क नहीं है, लेकिन स्मॉल लीग के लिए फिर से कहूँगा थोड़ा रिस्की है। यहाँ पे कुछ प्लेयर मैंने ऐसे लिए हैं जो कि थोड़े रिस्की साबित हो सकते हैं। तो इस टीम को मैं ज़रूर कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए देख के यूज़ कीजिएगा, अपनी हिसाब से इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। अगर फिर से कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात कर लेते तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा।
यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मैं यहाँ पे गेंदबाजों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, इसीलिए थोड़ी यहाँ पे आई हुसैन को कैप्टन बना रहा हूँ और एच माध्यान को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों, अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं, इन दोनों के साथ जा सकते हैं, इनको विकटें अच्छी मिल रही है। अगर दो तीन वीक विकटें ये तीन चार भी विकटें दोनों मिलकर निकाल लेते तो आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने के काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो इसीलिए यहाँ पे मैंने थोड़ा हट के सोचा है। तो आपको आप ज़रूर यहाँ पे इन दोनों में से किसी एक को, मतलब अगर आई हुसैन को कैप्टन नहीं बनाना चाहते तो जेड खान को ज़रूर बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे इनको एक भी टीम में कैप्टन नहीं बनाया, हाँ वाइस कैप्टन ज़रूर बनाया। अब आप अपने हिसाब से इसको देख लीजिएगा, क्योंकि मुझे लगता है ये ज़्यादा बेटर है दोनों कैप्टन और वाइस कैप्टन। अगर आपको और भी आप मल्टीपल टीम लगाते हैं तो वहाँ ज़रूर उनको जेड खान को कैप्टन लगा दीजिएगा। अब इस टीम को भी फिर से मैं कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा यूज कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए थोड़ा कम यूज कीजिएगा। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर आपको लगता है कि कुछ चेंजेस करने चाहिए, वैसे तो मुश्किल है काफ़ी, तो आप ज़रूर कर सकते हैं। साथ ही साथ कैप्टन और वाइस कैप्टन अगर आपको लगता है कि चेंज करने चाहिए तो वो भी आप चेंज कर सकते हैं, वो भी थोड़ा मुश्किल है लेकिन अगर करना चाहते तो ज़रूर कर सकते हैं। और, और साथ ही साथ आई होप आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। और चैनल को अगर अब तक आप सब्सक्राइब नहीं कर पाए तो कर लीजिए, ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुँचते रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम की लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दी है, वहाँ से जाके उसे ज्वाइन कर लीजिए, ताकि समय पर कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो आपको मैं बता सकूँ कि इनको ड्रॉप किया गया है और उनकी जगह पे किसको लेना है आपको। ऐसे कुछ और भी अपडेट अगर आपको देता रहता हूँ मैं, तो इसीलिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना थोड़ा ज़रूरी बन जाता है, तो ज़रूर इस टेलीग्राम को मेरे ज्वाइन कर लीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय।